हलो दोस्तों वेलकम बैक टू माइ चैनल मेरे यारों सो दोस्तों शाओमी ने अन्वील किया है उसका नया स्मार्टफोन जो है M.I.C.C. सिरीज सो शाओमी ने क्या क्या है रिसेंटली मेटू बोलके एक कमपनी था उसे एक्वाइर कर लिया है सो उस बैसिस पर कमपनी ने मीटू के नए स्मार्टफोन सिसी के सिरीज पर लाँच किया है सो यह जो नया सिरीज उन्होंने अन्वील किया है वो है शाओमी का सिसी नाइन एंड सिसी नाइन इसी यह दोनों सिरीज सिसी सिरीज उन्होंने अन्वील किया है सो यह सामने और एक नया वीडियो आया है सिसी सिरीज का चलो देख लेते हैं यह सो यह विडियो से यह पता चल रहा है हमें AI स्टिकर्स मिलने वाला विडियो में आज जैसे आईफोन दिया करता था उस तरह से इन लोग भी AI स्टिकर्स यूज़ करने के लिए वो option हमें दे रहे हैं जो CC का full form इन्होंने रखा है वो है colorful and creative वो CC का meaning इन्होंने रखा है इन्होंने जो मेटू कंपाइन को एक्कॉयर किया है इन्होंने जो नया स्मार्टफोन लांच कहा है CC सिरियल सो CC 90 जो अभी रिसेंटली शाओमी अन्वील किया है सो इस फोन में जो हमें डिस्पले देखने को मिला है इसमें दिया गया है इसका जो डिस्पले साइज है वो 6.4 इंचेस का डिस्पले है विद फुल एच्टी प्लस रिसोल्यूशन हमें मिलता है इसमें जो चीप सेट लगने वाला है वह 712 स्नाप्डरागन का चीप सेट लगा हुआ है इसमें एंड फोन रन उने वाला है ऐंड्रॉइड पाई बढर मेरे यारो अश्में हमें हाइब्रीड स्लॉट मिल जाता है इसका जो अभी रैम रॉंग वेरेंट है स्मार्ट फोन का अभी तक तो फिलाल अनोन है बट इसमें हाइब्रीड स्लॉट आने वाला है इसका जो camera है camera यह नहोंने बादा है reveal कर दिया है so camera जो front selfie snapper होने वाला है वो 32 megapixel का selfie snapper है and हमें जो rear में triple camera देखने को मिलेगा CC series में so triple में दिया गया है 48 megapixel plus 13 megapixel plus 8 megapixel हमें इसमें telephoto lens and ultra wide lens भी हमें मिल जाएंगे इस phone में Xiaomi का नहा CC device में so and इसमें जो और एक बढ़िया बात है वो है इसका massive powerful battery क्योंकि इसमें दिया गया है 4000 mAh का battery with 18 watt fast charging option and इसमें 3.5 mm head jack भी दिया गया है and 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 आपको loud speaker भी मिल जाएगा सारे sensors दिये दिये गये है and इसमें जो fingerprint sensor था वो under display fingerprint sensor दिया गया है Xiaomi का CC series में and और एक जो यहां पर बहुत important बात है वो हो IR blaster क्योंकि Xiaomi उसका हर एक device में IR blaster देता है but यह Me2 का जो smartphone है इसमें तो अभी तक नहीं भी specifight नहीं हुआ है कि उन्होंने यहां पर दिया है IR blaster होई ही कि अभी तक unknown है IR blaster है कि नहीं इस smartphone में but smartphone काफी बढ़े है and इन्होंने bezel बहुत reduce किया है जैसे हमारा Redmi Note 6 Pro, Note 7 Pro आप देख सेकतो नीचे बहुत इतना इतना bezels से रहता है but यह जो CC का series आए इसमें bezel बहुत ही कम कर दिये है नीचे से इन्होंने so बहुत ही plus point है Xiaomi के लिए काफी बढ़े है unique model लाए है and water drop notch रखें display का style so काफी बढ़े है और दोस्ता अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो like and subscribe करो मेरे यारो मैं कल मिलता हूँ आपको another new video के साथ तब तक के लिए बाई